कर्नाटक में तेरह मई को चुनाव के नतीजे आए, जिसमें बीजेपी को दक्षिण द्वार से हटाकर कांग्रेस ने वहाँ पर प्रचंड बहुमत की सरकार बनाई। ऐसे में जो सुगबुगाहट थी, जो सबके मन में एक सवाल था कि कर्नाटक का अगला सीएम कौन होगा, डी के शिव कुमार या सिद्धारमैया, तो इन तमाम मुद्दों पर जब विराम लगा आज, जब सिद्धारमैया को वहाँ का मुख्यमंत्री बनाया गया, तो हमारे साथ बात करने के लिए इसी सब मुद्दों पर इमरान प्रतापगढ़ी जी हैं। सर, पहली बात तो आपको बहुत बहुत बधाई, आपने कर्नाटक पर प्रचंड बहुमत जीत की। आप इस पूरे मुद्दों को किस तरीके से देखते हैं?
हाँ, पार्टी ने मेहनत की, ग्राउंड पर हमारे लिए जनता के मन में ये भाव था कि कांग्रेस की सरकार बननी चाहिए, क्योंकि भाजपा ने वहाँ पे कमीशन खोरी का जो अंबार लगा रखा था उसके खिलाफ लोगों में गुस्सा था। नफरत की प्रयोगशाला बना दिया था कर्नाटक को, उसके खिलाफ लोगों में गुस्सा था। राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा से जो मोहब्बत का पैगाम वहाँ 21 दिन पूरे कर्नाटक में गया, उसका परिणाम ये रहा कि कांग्रेस ने प्रचंड बहुमत से सरकार बनाई और रात में हमारा सीएम भी डिसाइड हो गया और 20 तारीख को शपथ ग्रहण है। आपका स्वागत है।
जी, तो सर, जिस तरीके से आप देखा जाए कि 2019 विधान लोकसभा में जिस तरीके से बीजेपी ने वहाँ पे 28 सीटों में से 26 सीट उनके खाते में थी, एक सीट आपके खाते में थी, और इस चुनाव में बात की जाए विधानसभा में तो आपने उसमें 21 सीटों पर कब्जा किया, 21 सीटों पर आपने बढ़त बनाई, आप वहाँ के स्टार प्रचारक भी थे, तो आप इस पूरे समीकरण को 2024 अगर जोड़ा जाए तो किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरीके से सिद्धारमैया को वहाँ का सीएम बनाया गया बनाया गया है, उस पर कहीं ना कहीं लोकसभा की जो अट्ठाईस सीटें हैं, जो कि आप 2019 में आप उस पर सफलता नहीं पाए थे, एक कहीं ना कहीं समीकरण ये भी बन रहा है।
देखिए, काठ की जो हांडी है वो बार बार नहीं चढ़ती। नरेंद्र मोदी जी के जो झूठ की जो हांडी है वो दो बार चढ़ चुकी, तीसरी बार नहीं चढ़ेगी। 2014 में चढ़ गई, 19 में चढ़ गई, लेकिन झूठ झूठ होता है। जिन जिन मुद्दों पर बातें करके नरेंद्र मोदी जी सरकार में आए थे, अच्छे दिन, सबका साथ सबका विकास, महंगाई कम करेंगे, बहुत हुई महंगाई की मार, ये सब जो नारे थे, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सब सारे झूठे साबित हुए। आज बेटियां जंतर मंतर पर बैठ करके इंसाफ मांग रही हैं और प्रधानमंत्री के मुंह से एक शब्द नहीं निकल रहा है। गृह मंत्री कर्नाटक में खड़े होकर कह रहे थे कि भाजपा नहीं आई तो दंगे होंगे, और उधर भाजपा की सरकार जहां है मणिपुर में, वहां दंगे हो रहे थे। तो इस सबसे जनता के मन में गुस्सा है, जनता समझ गई है कि ये खाली जुमला देने वाले लोग हैं, उसके अलावा ये डेवलपमेंट के नाम पे कुछ नहीं कर सकते। पेट्रोल डीजल बढ़ा करके अट्ठावन रुपए से सौ रुपए के पास पहुंचा दिया, गैस सिलेंडर वो चार सौ रुपए का साढ़े ग्यारह सौ का बिक रहा है। तो आ, हिंदू मुस्लिम की राजनीति अब दम तोड़ रही है और विकास के नाम पर इनके पास गिनाने के लिए कुछ भी नहीं है। तो हमें पूरा विश्वास है कि आने वाले वक्त में कर्नाटक ही नहीं बल्कि देश भर में लोकसभा में एक अलग तरीके का माहौल बनेगा और आने वाले वक्त में भाजपा हारेगी, कांग्रेस और यूपीए की सरकार बनेगी इस देश में।
सरकार बनेगी यूपीए की। सर, जिस तरीके से विपक्ष एक तरफ आता हुआ दिख रहा है, ममता बनर्जी की बात कर लें या नीतीश कुमार की बात कर लें, तो आपको लगता है कि आपकी पार्टी भी 2024 चुनाव के लिए, 2024 क्योंकि आप देख सकते हैं एक बड़ा महापर्व आने वाला है, आपने कर्नाटक में फतह हासिल की, आप ये देख लें कि मध्य प्रदेश में 2023 में विधानसभा का चुनाव है, राजस्थान में भी चुनाव है, तो इस सब पूरे मुद्दे को आपको जोड़ को लगता है कि आपको 2024 में विपक्ष एक साथ आएगा?
हाँ, आना पड़ेगा, बिल्कुल आएगा, आ रहा है, लगभग साथ है। अडानी के मुद्दे पे 19 पार्टियां एक साथ डेली प्रोटेस्ट कर रही थी। अभी जब से हम कर्नाटक जीते हैं तब से खड़गे जी को बधाई देने वालों में पूरा विपक्ष है, सबके फोन आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने दरअसल लोकतंत्र को कुचलने के लिए जो किया, शिवसेना के साथ जो किया, उसका परिणाम ये रहा कि नीतीश कुमार जी को वक्त रहते समझ में आ गया, उन्होंने भाजपा से अपनी दोस्ती खत्म की। इसी तरह से बाकी स्टेट में भी ऐसा होने जा रहा है। तो भाजपा जो है वो लोकतंत्र के लिए भस्मासुर बन चुकी है और वो पूरे लोकतंत्र को निगल जाना चाहती है। और इस वजह से जो क्षेत्रीय पार्टियां उनको भी समझ में आ चुका है कि कांग्रेस ही है जो इस देश में लोकतंत्र को बचा सकती है और उसके लिए कोई भी कुर्बानी दे सकती है। हमने इंदिरा जी की कुर्बानी दी, हमने राजीव जी को कुर्बान किया इस देश पर, और राहुल गांधी जी ने अपनी सांसदी कुर्बान की, अपना घर कुर्बान किया, 4000 किलोमीटर पैदल चले। इतनी कुर्बानी जो दे सकता हो वो आगे आए, राहुल गांधी दे रहे हैं। तो जाहिर सी बात है धीरे धीरे उनके नेतृत्व में विपक्ष इकट्ठा हो रहा है और 2024 में आपको बहुत अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। शुक्रिया।
तो आपने देखा कि जिस तरीके से हमारे साथ में इमरान प्रतापगढ़ी थे, उन्होंने कहा कि 2024 लोकसभा में निश्चित तौर पर पूरे विपक्ष को एक साथ आना पड़ेगा, पूरा विपक्ष एक साथ आएगा, क्योंकि जो मोदी सरकार के जितने भी वादे थे वो सब झूठ फरे में बदल गए। कैमरामैन वसीम के साथ मैं Sudeep Rajput, news world India, Delhi.